Hello everybody, welcome once again to my channel जिसका नाम है मौज़ब हेल्ट एंड फिटनेस एजुकेशन आज का जो टॉपिक है वो मैं प्रोफेशनली क्वालिफाइड नहीं हूँ उतना और वो टॉपिक है किड्नी ओविसली एक प्रोफेशनल डॉक्टर ही किड्नी के बारे में अच्छे से डीटेल में ब पताना चाहूंगा कि कैसे किड्नी हेल्ट एंड फिटनेस इंडेस्टी से लिंक है किड्नी वैसे तो हमारे बैक में लूर साइड रिपकेज में होता है 9, 10 और 11 रिपकेज में इसका जो डाइमेंशन है लॉंगेस डाइमेंशन इस एबाउट 9 से 11 सेंटेमीटर में फंक्श कर जो होता है हमारा जितना भी हम कुछ खाते हैं वैस्ट प्रोडक्ट को फिल्टर करता है और इसीलिए किड्नी एक्ट ऐसे फिल्टर बोलते हम लोग फोर दा ब्लड यह किड्नी के फंक्शन कर सकते हैं या हम अपने किड्नी को हेल्धी रख सकते हैं direct connection कैसे मैं आपको बत किड़नी में एफेक्क करता है ये सब जानते हैं हेल्थ से मैं ये लिंक कराने कोशिश करूंगा कि जो बंदा fitness enthusiast होता है वो जिन्दगी में कुछ हो नहों अपने बॉड़ी का जरूर ख्याल लगता है इसलिए उसके लिए बहुत आसानी है इसमोकिंग छोड़ना वो जितने भी बैड हैविट से जितने भी उसके बॉड़ी को हाम करता है वो आसानी से उसको छोड़ देता है तो कुटिंग इसमोकिंग इस वेरी एजी फूर ए इन्थोसियास्टिक हल्थ इन्थोसियास्टिक परसन दूसरा आपको जो इसमोक नहीं छोड़ पाते हैं उसके लिए में एक वार्निंग दे रहा हूं यह कि ओवर सेवन थाउजन केमिकल जो है ना वो हम लोग इंसाइड लेते हैं इसमोकिंग के जरीर तो कितना डामेज होता है हमारे बॉडी से यह स्मॉक करने से दूसरा जो है कैसे लिंक है किडिनी वह हमारा हाट प्रॉब्लम हाट प्रॉब्लम अगर होगा तो किडिनी प्रॉब्लम होगा क्योंकि वर्ण फॉर्थ ट्वीपरसंट औस आप स goes to the kidney 25% जो है ना जो हमारा heart pump करता है वो directly हमारा kidney में जाता है तो heart healthy रहेगा तो kidney healthy रहेगा और heart healthy के लिए हम सब जानते हैं कि fitness exercise किसना जरूरी है cardiovascular activity करके हम अपने heart को healthy रह सकते हैं तीसरा जो point है immune problem immune problem होगा तो kidney problem होगा और immune system को हम कैसे boost करते हैं कैसे healthy person boost कर सकता है अगर जितना exercise करेगा जितना workout करेगा जितना physical active रहेगा वो उसका immune system उतना ही मजबूत रहता है immune system मजबूत रहा आपका kidney मजबूत रहा और covid-19 का अभी इतना चल रहा है न्यूज में सब कोई सुन रहा होगा कि जिसका immune system मजबूत है उसको उतना यह effect नहीं करता करता भी है तो वह fight कर लेगा तीसरा मैं आपका point बताता हूं कि जो link है हमारे kidney से और fitness industry से इससे पहले मैं आपको बताता हूं कि हम हम दूसरी तरह kidney को कैसे healthy रख सकते हैं या toxin out कर सकते हैं repair कर सकते हैं पहले तो मैं बताऊंगा कि आपको कि max you that you are taking enough water और water ही एक ऐसा liquid है water is only the liquid that we can clean out यह natural cleaner liquid बोल सकते हैं हम लोग को हम लोग बाहर भी सफाई के लिए water का ही ज़रूत परता है और internally भी water ही ऐसा काम करता है जो body को clean करता है even कि बहुत सारे bacteria जो harmful bacteria होते हैं उससे fight करता है हमारा water so make sure that you are taking enough water और भी diets में हाँ अगर आपको lifestyle better lifestyle करना है तो आपके जिन्दगी में दो चीज होना ही होना चाहिए एक exercise दूसरा diet diet के बारे में बात करते हैं जैसे आप ले सकते हैं oatmeal oatmeal is a very rich source of iron and vitamin B6 जो excess इसको हम लोग बोल सकते हैं कि prevent करता है kidney stones होने से oats meal और oats meal का मैं already बहुत फायदे बता चुका हूँ एक video में कि यह complex carbohydrate है throughout the days हमको energy देते रहता है और यह rich है iron से और iron जो हम लोग nutrient depletion जिसको कमी होती है उसको oats meal एक खिलाना चाहिए दूसरा अगर meal का बात करें हम mushroom mushroom खा सकते है very low in potassium और kidney को low potassium चाहिए low sugar चाहिए low salt चाहिए तो mushroom में low potassium होता है और high vitamin D होता है vitamin D का जिकर आया तो मैं एक चीज़ याद आया कि vitamin D जो है active body में तब होता है जब हमारा kidney proper function करने लगता है if kidney is not working properly no matter how much vitamin you are taking it will not work properly until and unless our kidney is working properly so जितना भी vitamin D हमारे body में जाता है वो kidney active करता है kidney active proper काम करेगा तभी हमारा optimal level में काम करेगा तभी vitamin D लेने का फाइदा होता है दूसरा तीसरा मील हम अगर बात करें तो fruits ले सकते है fruits is a great source of minerals vitamins और भी बहुत सारे benefits हैं जहां fruits का बात आए nothing can beats an apple when we are talking about a best front अगर वो बोलते हैं कि an apple keeps a doctor an apple a day keeps a doctor away तो यह कहावत बिल्कुल सही है क्योंकि apple जो है वो rich होता है हमारे vitamin C से और जो cholesterol होते है हमारे body में excess उसको remove करता है दूसरा जो हमारे high blood pressure होता है उसको slow down करता है एक apple so apple is a very good source इसले इसको flow का राजा कहा जाता है एक last और एक important tips में जो health related है बहुत important है वो है protein I know I know protein maintain our muscle mass protein maintain our immune system बट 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 वह कहावत है न excess everything is bad तो protein excess protein can damage our kidney और यह news आप लोग भी बहुत सुने होंगे बहुत सारे body elder बहुत सारे यंग एस्टर जो जिन नेने जोइन करते हैं excess amount of protein लेने से भी kidney हमारी damage होता है कितना protein लेना चाहिए मैं already एक video बना चुका हूं उसको उससे जादा अगर protein हम लोग लेते हैं तो क्या होता है कि हमारी body can't absorb those extra proteins तो क्या होता है इसका मतलब यह हुआ कि kidney damage हो रहा है हमारा so please do not take excess amount of protein protein ही क्यों कोई भी चीज एक्सेस ना करें और अगर आप improve कर रहे हैं तो धीरे धीरे improve करिए कोई भी चीजों को सदेन चीजे जाएंगे आधी अधीरी knowledge लेके तो वह बहुत नुक्सान करेगा लास्ट में मैं यही कहूंगा कि I am a research scholar मैं जानता हूं समुंदर में से सुई कैसे खोजा जाता है मैं इस topic में उतना professionally qualified नहीं हूं better but as a research scholar मैं I do lot of research especially जब इस तरह का मैं video बनाता हूं तो मैं बहुत professionally लोगों को सुनता हूं books परता हूं cross check करता हूं तब जाके यह video बनाता हूं but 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 whenever you need a professional medical advice any diagnosis any treatment please please consult your physician and never ever disregard a medical professional advice इस वीडियो में बस इतना ही फिर मिलेंगे किसी और वीडियो में तब तक के लिए goodbye thank you